लेट fx is cost to square root of 1 plus greatest integer value of x का whole square and another function gx is defined as this then on the basis of the ever information answer the following question तो यहाँ भी part 1 अपने को solve करना which of the following is incorrect ठीक है तो अपने को इस question में incorrect अपने को चूज करना ठीक है incorrect चूज करना तो option a अगर अपन देगे तो option a क्या बोल रहा है कि for any arbitrary integer i ठीक है for any arbitrary integer i क्या कि बने यहाँ पर f of i is cost to f of minus i minus 1 ठीक है तो कोई भी arbitrary integer let's say पन cancel कर लेते हैं तो i integer की value let's say मैं 2 ले लेता हूँ तो f of 2 की value क्या हो जगा है यहाँ पर यह जगा आपने पस square root of 2 plus greatest integer value of 2 का whole square इन्होंने integer बोला है लेने को ठीक है यह क्या लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है square root of 2 plus greatest integer value of 2 क्या आजएगा 2 और 2 का whole square क्या आजएगा 4 यह क्या लिखा हुआ है root of 6 let's say मैं यहाँ पर अगर आपन देखे तो यह क्या लिखा हुआ है यह Jeśli तो 4 यहाँ एक पर उन्हों अगर आपने to लिया है तो मैनस आई क्या होगा मैनस ट्यों और मैनस उन था- मइनस री और मैनस फुर्टYou का क्या होगा है यहां पर x के जिए अपर kya होल स्कुर्ट की आफट के स्कूर्पर ? मैनस 3 और मैनस 3 का भूल स्कूर क्या आजाएगा 9 यह-3 प्लस में 9 तो क्या आजाएगा है यहां पर root of 6 लेके पूट किया ठीक है यहां i value यहाँ पर 0 लेके भी तो यह अपना आंसर नहीं होगा ठीक है यहां पर लट से इसको लिख देता हूं कि अपने को इनकरक्त चूज करना है अब इन्होंने बुलाए कि अगर पन देखे तो एफ जीडियो और फॉप जीरो के वैल्यू एफ एक वाइनस वन के इक्वल आ गया विच इस इक्वल जीरो यहां पर यहां पर आपन डिर्क्ली देख सकते कि फंक्सन क्या यहां पर मैनी वन अगर फंक्सन मेनी वन है मतल्ब इन्जक्ट्यपतों नहीं होँआ इन्जक्ट्यप्यक्तिव क्या होता फॉन वर constructor क्या थे फंक्ट्यों क्या होगा यहां पर मैनी वन और इंन्हों ने आप्शन पी यहां पर आंसर हो जागा ठीक है यह फोशनक्य और अपने को फॉल्स value of X square अब इसकी value क्या होने चलिएक यह आपने पास X plusicz shall value of x square यह क्या और чee ऑलवेज greater than equal to 0 यहे क्या होना चलिए Always greater than equal to 0 अबक्ता आपन देखिए तो यह always true है ठीक है always true क्यो है अगर आपन देखिए तो यह quantity आपन लेटसे दो कोंडिटी को मैं यहां इसको दो इंट्रवल एंट्रवल कर लेता हूँँ एक इ्ट्रवल से लेता हूँ यहां पर लेट से एक सग्रेटर दन इक्वर्टिटी सीजिडो दूय चॉछ झुछ इक और एक्स ग्रेटर करें तो ये क्या हो यह positive number और यह भी positive number ठीक है दोनों क्या होगा positive number या फिर दोनों के value minimum zero हो सकती है यह तो true है greater than question zero के लिए true है ठीक है अब मैं x value let's say less than zero लेता हूं x value less than zero के लिए अपन true करेंगे let's say x value क्या ले लो यहां पर x value पन लेते हैं यहां पर minus one से zero के लिए ठीक है minus one से zero यह negative value हो गया x के लोगर पने यह लेंगे लिए तो greatest integer value of x क्या आजएगा अपने पस minus one के equal यह आजएगा minus one के equal बट इसका whole square क्या आजएगा इसका whole square आजएगा one के equal अब अगर अगर अपन देखे तो इन दोनों का summation क्या होगा यहां से अगर अपन देखे तो अपन बोल सकते हैं कि x plus greatest integer value of x का whole square यह क्या होगा positive ही होगा ठीक है greater than equals to zero होगा ठीक है greater than equals to zero होगा अगर अपने x के लिए intervals क्या लिए minus one to zero let's say मैं next interval यहां पर consider कर लेता हूं x belongs to minus two to minus one इस interval में let's say मैं greatest integer value of x की value देखू तो यह क्या जागा अपने पस इसकी value हो जाएगी यहां पर minus two के equal और इसके whole square क्या हो जाएगी greatest integer value of x की whole square की value क्या हो जाएगी four यहां से अपने लिख सकते हैं की x plus greatest integer value of x क्या होगा greater than zero यहां तो greater than zero होगा equals to zero होगा इने तो यहां पर क्या गया domain क्या गया all real ठीक है domain अगला all real आ गया तो statement c भी क्या हो गया true तो इसको मैं यहां पर true लिख देता हूँ तो यह अपना answer नहीं होगा यह क्या हो गया false क्योंकि function क्या है main one अगो अपन option d चेक करते है function fx is discontinuous ठीक है function fx अगर discontinuous है तो let's say मैं यहां पर कोई भी value चूज कर सकते है अपन option d के लिए let's say मैं 0 चूज करता हूँ ठीक है f of 0 का value अपने find out करें क्या आया है f of 0 का value कर अपन देखें यहां पर option a मैं अपने find out करें तो इसका value क्या आया थी 0 अब let's say 0 पर मैं rhl check करता हूं अब यहां पर अपने ने पर देखें तो आढ़ चल के आ जाएगा यहां पर limit extension to 0 plus यहां जैगा sqr root of x-plus-rate integer value of x-ka whole square यह value आजागा अपने पर दोड़ास इसकी value करेंगे तो 0 प्लस पर इसकी value क्या हो जाएगे 0 प्लस 0 प्लस पर greatest integer की value क्या हो जाएगे 0 और उसका whole square तो यह value आज़ेगा 0 square which means इसकी value 0 अब यहाँ पर let's say LHL की value पर find out करते हैं तो यहाँ आज़ेगा limit x 10 to 0 minus और यहाँ आज़ेगा square root of x plus greatest integer value of x का whole square तो यहाँ आज लिएपास 0 और 0 मेलस पर greatest integer की value क्या होती है ?-1 0 मेलस पर greatest integer value क्या होती है ?-1 का whole square यह value क्या पर root of 1 is equal to 1 यहाँ से आपन क्या बूलसे है function limit की value equal नहीं है तो fx is discontinuous ठीक है ? fx क्या है यहाँ यहाँ पर discontinuous at every integer ,discontuous at integer , ठीक है ? ठीक है ? डिसका है इवरे integer ठीक है ? यह भी क्या इनकर्रेक्ट स्टेटमेंट ने ओप्सन बीज़ दा इनकर्रेक्ट स्टेटमेंट और वहीं अपना आंसर होगा